Mission Shikshan Samvad, दैनिक_नैतिक_प्रभात, दिनांक 8 जुलाई वर्ष 2024, दिन सोमवार। बाल कहानी चिड़िया_के_बच्चे। तो आइए सुनते हैं आज की बाल कहानी चिड़िया_के_बच्चे। रोज की तरह आज भी मोहन जल्दी उठ गया। उसे आज चिड़ियों का प्रातःकालीन कलरव सुनाई नहीं पड़ रहा था। उसे चिंता होने लगी। वह सोचने लगा, आखिर रोज तो इस समय चिड़ियां और उसके बच्चों की चहचहाहट आने लगती थी, फिर आखिर आज क्या हो गया? अहाते में अभी धुंधला था, कुछ साफ-साफ दिखाई नहीं पड़ रहा था। उजाला होने का इंतजार करने लगा। थोड़ी देर बाद उसने देखा कि अहाते में जो नीम का बड़ा सा पेड़ था, उसके नीचे बहुत सी छोटी-छोटी टहनियाँ टूटी हुई बिखरी पड़ी हैं। वह पेड़ पर रखे हुए चिड़ियों के घोंसलों को खोजने लगा, पर वे कहीं दिखाई नहीं पड़ रहे थे। वह बहुत परेशान था, रुआंसा हो गया। उसकी हालत देखकर मम्मी समझ गई कि मोहन चिड़िया के बच्चों के लिए परेशान है। मम्मी ने मोहन को बताया कि रात में बड़ी तेज बारिश हुई, आंधी भी आई थी, उसी के झोंके और झटके से ये टहनियाँ टूटकर बिखर गई हैं, घोंसले भी गिर गए हैं। चिड़ियाँ अपने बच्चों को लेकर कहीं उड़ गई होंगी। तभी मोहन की निगाह एक टहनी के नीचे गई। उसने टहनी हटाई तो देखा कि चिड़िया के तीनों बच्चे बैठे कांप रहे थे। मम्मी की मदद से उसने बच्चों को उठा लिया, सूखे कपड़े से पोंछकर उनको सुखाया। अब हल्की धूप भी निकल आई थी। मम्मी के कहने पर उसने तीनों बच्चों को मुंडेर पर बैठा दिया। धीरे धीरे कई चिड़ियां बच्चों के पास आ गईं। चिड़ियां और बच्चे एक दूसरे की तरफ मुंह करके पंख फड़फड़ाकर चहचहाने लगे। देखते देखते सभी चिड़ियां अपने साथ बच्चों को उड़ा ले गईं। संस्कार संदेश, जीव जंतु बोल नहीं सकते हैं, अतः हमें उनकी अवश्य सहायता करनी चाहिए। आज की बाल कहानी के लेखक हैं रामचंद्र सिंह, सहायक अध्यापक, प्राथमिक विद्यालय जगजीवनपुर टू ऐराया, फतेहपुर, उत्तर प्रदेश। कहानी वाचक नीलम भदौरिया, कंपोजिट विद्यालय पहरवापुर, विकास खंड मलवा, जनपद फतेहपुर। तो बच्चों, आज की बाल कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स पर लिखना मत भूलिएगा। और हाँ, कल फिर मिलते हैं एक नई कहानी के साथ। धन्यवाद।